विद्यार्थियों, आज हम लोग lord lytton के आंतरिक प्रशासन पर बात करेंगे। बच्चों, lord lytton को सबसे पहले 1875 में मद्रास का गवर्नर बनाया गया था, लेकिन उसने पद लेने से मना कर दिया था। जब उसे 1876 में भारत का गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया तो अपनी पत्नी के दबाव में उसने उसे स्वीकार कर लिया और 1876 में जब lord lytton भारत पहुंचा तो उसका स्वागत एक भयंकर अकाल से हुआ। 1876 और 78 भारत के लिए एक विपदा का वर्ष था, जिसमें भयानक दुर्भिक्ष पड़ा था। दो साल से लगातार मानसून नहीं आया था। मैसूर, हैदराबाद, बॉम्बे, मद्रास, इन क्षेत्रों में बहुत अधिक प्रभाव पड़ा था। पश्चिमोत्तर प्रांत और अवध भी इससे अछूते नहीं रहे थे। तीन करोड़ नब्बे लाख लोगों पर इसका बहुत बुरा असर पड़ा था। 1877-78 में सिर्फ बॉम्बे में मरने वालों की संख्या आठ लाख से के आसपास थी। lord lytton ने इसका गंभीरता से अध्ययन करने के लिए एक उच्च शक्ति दे करके एक आयोग का गठन किया, जिसका अध्यक्ष Sir Richard Strachey को बनाया गया और उसने ये जानने की कोशिश की कि इसका क्या समाधान हो सकता है, कैसे इस विपदा से बचा जा सकता है। उसने 1880 में जो lord lytton के जाने का समय था तब अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, लेकिन वो रिपोर्ट बड़ी महत्वपूर्ण है जिसमें उसने जो समाधान या जो सलाह दी थी वो कुछ आपको बता दूं कि दुर्भिक्ष पड़ने पर राज्य सरकारों को सहायता का उत्तरदायित्व तो लेना चाहिए। दूसरे, सहायता के कार्य जो है वो उसमें जनता की आत्मनिर्भरता को बढ़ाना चाहिए और ऐसी परिस्थितियों में सहायता का कार्य हो कि इसमें जो असहाय हैं उनको मदद मिले, जो नौकरी पेशा लोग हैं उनके स्वास्थ्य उनका ध्यान रखा जाए, सहायता की स्थायी उपयोगिता हो।
आ, सरकारी कर्मचारियों को दवाओं की सुविधा हो, मजदूरी देते समय ये उनको विशेष सुविधा दी जाए, बूढ़ों को, बच्चों को, और बिना खाने के लोग जो है वो उनको बल्कि गल्ला और अगर रुपए दे दिए जाए मजदूरी में तो वो ज़्यादा बेहतर है। सहायता का जो वितरण किया जाए वो सर्किलों में बांट कर किया जाए। जो पर्दा करने वाली स्त्रियां हैं उनकी जो सहायता की वस्तुएं हैं वो भारतीय भद्रजन कहते थे, उनकी समिति बना करके उन्हें दिया जाए और व्यक्तिगत व्यापारियों को खुले बाज़ार में आना चाहिए और जो भू कर की जो वसूली है उसे फ़िलहाल रोक देना चाहिए। अन्न और बैलों के लिए कर्ज दिए जाने चाहिए। स्थानीय ज़मींदारों को क्षेत्रीय जनता की मदद करना चाहिए। उसने परामर्श दिया था कि जानवरों को घास वाले क्षेत्रों में ले जाना चाहिए। स्थानीय सरकारों को जिम्मेदारी की भावना से स्थानीय करों को लगा करके उसको सहना चाहिए और धन के व्यय के लिए जो टैक्स पेयर्स हैं, करदाता हैं, उनके प्रतिनिधियों को करना चाहिए। और इन इस रिपोर्ट की इन संस्तुतियों के प्रकाश में उसने एक योजना, एक सहायता की योजना की रूपरेखा तैयार की और उसे एक अस्थायी दुर्भिक्ष कानून बना दिया गया। अकाल के इतिहास में ये निश्चित तौर पर एक बड़ा कदम था। उसके प्रस्ताव मान लिए गए। बजट में एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए का प्रावधान किया गया कि हर साल अकाल के लिए ये रखा जाए और इसे famine relief and insurance का नाम दिया गया। इन्हीं संस्तुतियों के आधार पर आगे चलकर अठारह सौ तिरासी में दुर्भिक्ष कोड बना था। मेरे बच्चों, lord lytton के समय एक और महत्वपूर्ण बात थी उसके आंतरिक प्रशासन में कि 1878 में vernacular press act जो है बना।
आप जानते हो कि सीमा पर फॉरवर्ड नीति को अपनाने का निश्चय करके बड़े ही उतावले ढंग से आने वाले इस गवर्नर को भारत इसने भारत को अफ़गानिस्तान में एक बहुत ही महंगे युद्ध में ढकेल दिया था। और इसने भारत में वर्नाकुलर प्रेस जो विरोधी था, तो ये वायसराय भी बहुत ज़िद्दी था और इसकी जो है बड़ी आलोचना की गई। इसने गुस्सा होकर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को एक टेलीग्राम भेजा कि देशी अखबारों को आलोचना से वो दंगा भड़क सकता है, विद्रोह हो सकता है, तो प्रेस के संबंध में इसकी नीति को आ, सरकार ने समर्थन दिया। और 1870 के जो आपको याद होगा आयरिश कोअर्सन एक्ट के तर्ज पर ही एक कानून उसी दिन कुछ ही घंटों में पास कर दिया गया, जिसे 1878 का वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट कहते हैं। और ये एक बहुत ही जैसे गला भींचने वाला एक्ट था। मजिस्ट्रेट को, स्थानीय सरकार को सारे पावर मिल गए कि कोई भी प्रकाशक या मुद्रक वो उसे एक सुरक्षा की राशि बांड भर के जमा करनी पड़ती थी और सरकार या किसी जाति के खिलाफ कोई वो ईर्ष्या या देश की कोई चीज़ नहीं छाप सकता था। सरकार के पास सेंसर के लिए वो अपना प्रूफ भी जमा कर सकता था और सरकार उसे न कुछ छापने की इजाज़त भी नहीं दे सकती थी। ये एक्ट, vernacular press act जो है, ये अंग्रेज़ी के अखबारों पर लागू नहीं हुआ। मजिस्ट्रेट के ख़िलाफ़ इसमें कोई अपील पर नहीं जा सकता था। आ, सर ए अबुर्थ नॉट ने आ, कहा है कि इससे जो गद्दारीपूर्ण लेखन था वो बंद हो गया। आ, लेकिन भारतीय मनीषा ने इसकी बड़ी आलोचना की, तीखी आलोचना की। इसके ख़िलाफ़ सभाएं हुई, न केवल भारत में बल्कि इंग्लैंड में भी इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठी। ब्रिटेन की संसद में इस एक्ट को वापस लिए जाने के लिए अपीलें भेजी गईं, लेकिन कोई परिणाम नहीं निकला। आ, सर फिरोज शाह मेहता ने टाइम्स ऑफ इंडिया में आ, लिखा था आ, कि ये एक्ट तुरंत अगर वापस नहीं लिया गया और ये इससे जो तर्कपूर्ण उदार लेखक हैं वो तबाह हो जाएंगे, सूचना के साधन बर्बाद हो जाएंगे और एक स्वस्थ राजनीतिक विकास को दबा दिया जाएगा, जो उपयोगी आलोचना है वो भी ख़त्म हो जाएगी। सर एर्स्किन ने इसे बहुत ही बुरी तरह से सोचा हुआ एक कुविचारित कदम कहा था और पेरी मोदी ने सर फिरोज शाह मेहता नामक किताब में लिखा है कि शायद इस एक्ट का सबसे बुरा पक्ष ये था कि इसे इंग्लिश न्यूज़पेपर पर नहीं लागू किया गया था और इसीलिए ये अखबार ऊंचाई पर पहुंच गए। lord lytton ऐसा नहीं था कि उस पर कोई इन बातों का असर पड़े। vernacular press act आगे जारी रहा। और तुम्हें जानकर बच्चों बड़ी वो आश्चर्य हो, हैरानी होगी कि अमृत बाजार पत्रिका ने अपने वर्नाक्यूलर स्वरूप को छोड़ करके अंग्रेजी में छापना शुरू कर दिया अपने को। lord lytton के कुछ अच्छे काम भी थे, जैसे उसके समय में सर जॉन स्ट्रेची ने कुछ आर्थिक सुधार को प्रस्तावित किया, जो वायसराय की काउंसिल का आर्थिक सदस्य था। उसमें से एक को नमक सुधार के नाम से जाना जाता है। तुम जानते हो कि उस समय अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग नमक की कर थे और नमक का अवैध व्यापार होता था, उसमें हेराफेरी होती थी। इसको रोकने के लिए एक अभेद्य चुंगी की एक लाइन, एक बड़ी लंबी अटक से लेकर के मद्रास तक, महानदी के पास तक लगभग ढाई हज़ार मील की लंबाई में बनाई गई। इसके लिए कहीं-कहीं दीवारें खड़ी की गईं, कहीं कैक्टस की झाड़ियाँ खड़ी की गईं, कहीं गड्ढे खोदे गए और इसकी पेट्रोलिंग के लिए ही तेरह हज़ार लोगों की ज़रूरत थी। इसकी सिर्फ दो ही उपाय थे। पहला ये कि जो अनेक प्रांतों में नमक के दर जो हैं वो अलग हैं, उसे एक कर दिया जाए, और दूसरे कि जो भारतीय राज्यों में नमक का उत्पादन पर नियंत्रण उस पर स्थापित हो। दूसरी तरफ ये स्ट्रेची ने ये साफ कर दिया था कि नमक कर में भेदभाव को अगर ख़त्म किया जाए तो इससे काफ़ी सहूलत मिलेगी। स्ट्रेची ने देश के स्वतंत्र व्यापार के भी क्षेत्र में प्रयास किया। 1878 में चीनी पर से उनतीस और दूसरी चीज़ों पर से चुंगी हटाई गई और स्ट्रेची का एक कदम की मोटे सूती कपड़ों पर से पाँच परसेंट का जो आयात कर था उसे हटाना और जिसका देश में एक बहुत, भारत में एक बहुत बड़ा बाज़ार था, ये कदम भारत के हित में नहीं था। ये लंकाशायर के व्यापारियों के हित में था, वहाँ के जो मिल मालिक थे उनके हित में था। उनको फ़ायदा पहुँचाने के लिए उन्हें खुश करने की कोशिश की गई थी और उनका समर्थन मिला। 1877 में एक प्रस्ताव बनाकर यह कदम बढ़ाया गया। lord lytton ने बिना विरोध की चिंता की उसने बहुमत को अस्वीकार करके इसे पास किया। बच्चों, कैलकाटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने भी इसका खिलाफत किया। इंग्लैंड के लोग भारत के आर्थिक मामलों में जो प्रभाव अधिक क्षमता रखते थे, उन्हें भारत के हितों की कोई चिंता नहीं थी। अठारह में lord lytton ने statutory civil services की स्थापना की। ये लिटन की नीति जो है, उसने खुद कहा था कि अस्पष्ट और शीघ्रता में रचित आश्वासनों को परिभाषित किया जाए, सावधानी से उन पर विचार किया जाए और उन्हें कार्य रूप में बदला जाए। इसके अंतर्गत कर्मचारियों का छठवां भाग जो भारतीय में से थे, प्रांतीय सरकारों द्वारा नामित और वायसराय तथा सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से स्वीकृत होंगे। दो साल के परीक्षण के बाद विशेष परीक्षाएँ भी पास करनी थी। इस नई सेवा में उच्च श्रेणी के लोग आकृष्ट नहीं हुए। ऑर्डिनरी सबऑर्डिनेट सर्विस के माध्यम से ये चीज़ थी। और lord lytton का लक्ष्य ये था कि पढ़े लिखे भारतीय को जो धनी युवक हैं उनसे पृथक कर दिया जाए। इसमें वो बहुत कामयाब नहीं हुआ, क्योंकि आठ साल में ही ये जो उसका एक्सपेरिमेंट था, ये प्रयोग ख़त्म हो गया। मेरे बच्चों, lord lytton ने आर्थिक विकेंद्रीकरण में लॉर्ड मेयो की नीति को ही आगे बढ़ाया था। 1877 के प्रस्ताव में उसने प्रांतीय सरकार को भूकर और सामान्य प्रशासन, लेखन सामग्री, विधि, न्याय, आबकारी, टिकट जैसे अधिकार दिए। राज्यों को राजस्व व व्यय के लिए 1877-78 के आंकड़े पर ही आधारित और आय व्यय से कम आने पर एडजस्टिंग असाइनमेंट का प्रावधान उसने बनाया। किसी भी प्रांत के कम खर्च से शेष दूसरे प्रांत को जोड़ दिया जाना था और अगर अधिक वो उसने व्यय कर दिया तो वो उसके पैसा उससे काट लिया जाना था। इस प्रस्ताव से स्थानीय सरकारों को एक और बंधन में पड़ गई वो, जो उनका सालाना बजट था उसका लेखा जोखा केंद्र को भेजना, बजट अनुमानों को अधिक उसमें छूट नहीं मिली थी और स्पष्ट कर दिया गया कि स्थानीय सरकारें ये न समझें कि केंद्र सरकार ने अपने को एकदम अलग कर लिया। बच्चों, स्थानीय कार्यों के लिए प्रांतों को वार्षिक अनुदान कर देने के लिए हाथ में ही बनाए रखा। योजना की जो रूपरेखा थी उसकी कीमत 10 लाख से कम अगर नहीं है तो विस्तृत योजना और व्यय अनुमान के साथ भेजनी थी उसकी रिपोर्ट, और केंद्रीय अधिकारी कभी भी उस कार्य का निरीक्षण कर सकते थे। प्रांतों को कर्जा लेने का अधिकार नहीं था, लेकिन केंद्र के कानून के अनुसार स्थानीय कामों के लिए वे ऋण पत्र बांट सकते थे। हर प्रांत में अलग-अलग समझौते और ऐसे सुधार किए गए थे जिसमें कुछ भिन्नता थी। हर प्रांत इसे माने इसकी भी ज़रूरत नहीं थी, जैसा मद्रास ने किया। वो लॉर्ड मेयो के समय की ही व्यवस्था पर चलता रहा।
जाहिर है कि प्रशासनीय रिपोर्टों और केंद्र के पास बराबर भेजना और केंद्र की नीति जो उसको भेज रहे थे स्थानीय सरकारों को कार्य करने के लिए नई व्यवस्था से उसे लाभ लेना था। प्रांतों ने राजस्व प्रशासन के क्षेत्र में जो रुचि विकसित की, एक करोड़ साठ लाख पाउंड का मुफ्त बजट उन्हें मिला। बच्चों, 1877 के lord lytton के प्रस्ताव में स्थानीय सरकारों को कुछ और भी अधिकार मिले थे। आ, आप ये समझो कि उसने न्यायालयों के उस बात का विरोध किया जिसमें भारतीय कर्मचारियों के घायल होने पर अंग्रेज़ों को कम कठोर कठोर दंड देने की परंपरा चली आ रही थी। उसने कुछ भारतीय देशी राजाओं की एक प्रीवी, Indian Privy Council बनाने की बात कही कि जो जनरल, गवर्नर जनरल को परामर्श देगी। वैसे तो उसका प्रस्ताव नहीं माना गया, लेकिन इसी तरह का एक संगठन बहुत आगे 1919 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक्ट में चैम्बर ऑफ प्रिंसेस के नाम से बना था। lord lytton के समय के महत्वपूर्ण कार्यों में जो वर्तमान में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय है, ये उस समय मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के नाम से स्थापित की गई और उसने रॉयल टाइटल्स एक्ट भी पास किया जिसमें ब्रिटिश सम्राट को कैसरे हिंद की उपाधि दी गई और इससे जो देशी राजा थे उनका कद और गिर गया। lord lytton ने 1977 में दिल्ली में एक बहुत ही ऐश्वर्यशाली वैभवशाली दरबार का आयोजन किया, जिसमें महारानी विक्टोरिया को महारानी भारत भी उसने डिक्लेयर किया और इसमें बेतहाशा पैसा उसने खर्च किया, जो उन अकाल की बुरी परिस्थितियों में ठीक नहीं था।
हालाँकि रॉबर्ट्स ने इसे उचित ठहराने की कोशिश की कि उस प्रसिद्ध रिच में, रिज में जो बड़ी सभा में लोग खड़े थे, उनकी राजनीतिक बुद्धिमत्ता और उनका जो गौरव का प्रतीक ताज को के ब्रिटिश सेवक के रूप में जो भारतीय राजा थे, वो अपने निर्धारित स्थान पर बैठे हुए थे। इस शानदार दरबार के उसने शान शौकत में जो किया, वो भूल गया कि ये शक्ति प्रदर्शन काश ये अफ़गानिस्तान में किया गया होता। lord lytton के आंतरिक प्रशासन के इन पहलुओं से गुजरते हुए बच्चों, अगर हम बात करते हैं उसके व्यक्तित्व की, तो डिज़राइली ने उसके बारे में कहा था कि वो एक महत्वाकांक्षी, कल्पनाशील और शक्तिशाली व्यक्ति था। उसे कविताओं का बड़ा शौक था और उसकी जो आंतरिक नीति थी वो बहुत ही आ, उसके जो आ, उसके बाह्य संबंध थे, यानी कि बाहरी संबंध अफगान नीति वगैरह के तुलना में ज़्यादा बुद्धिमत्तापूर्ण थे। लॉर्ड कर्जन ने अपनी पुस्तक ब्रिटिश गवर्नमेंट इन इंडिया में एक बार लिखा है कि उस काल के जो सरकारी रिकॉर्ड हैं उसमें वह lord lytton की योग्यता और सामर्थ्य के प्रति उसके हृदय में आदर पैदा होता है। उसकी lord lytton की आर्थिक विकेंद्रीकरण और जो नमक कर का समायोजन था और यूरोपियों को हल्की सज़ा देने का विरोध था, इससे जो भारत के राष्ट्रवादी लोग थे उन्होंने इसकी तारीफ़ ज़रूर की, लेकिन जो उसने आ, मोटे सूती कपड़े पर पाँच परसेंट का जो आयात कर आ, की जो है वो आ, समाप्ति की थी, वो आ, उसकी जो है वो अपने ब्रिटिश लोगों के प्रति उसकी मोह की बात थी। और वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट उसका बहुत ही भेदभावपूर्ण था। लेकिन उसने जो भारत के लिए सोने को, सोना गोल्ड को सिक्के का आधार बनाना चाहा और उसने केंद्र सरकार के अधीन एक भारत में पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत बनाना चाहा, देशी राजाओं को प्रिवी काउंसिल बनाना चाहा। ये उसकी समय से बहुत आगे की बात थी। 1880 में lord lytton हिंदुस्तान छोड़ गया और इसके बाद वो फ्रांस में राजदूत हुआ। वहाँ उसने फ्रांसीसी में कविता लिखी। वो बड़ा कला प्रेमी और साहित्यिक रुचि का था। उसकी तो किताब भी छपी, लेकिन lord lytton के आंतरिक प्रशासन पर जो हमने देखा बच्चों, आप इसे अपने स्मरण में याद रखिएगा। धन्यवाद।